कैसे हो दोस्तों, मैं हूँ रोनाल्ड। तो इस वीडियो में मैं आपको थ्री Amazon FBA hacks बताता हूँ जो बहुत ही यूज़फुल हो सकता है। आप आप में से कई सारा लोगों को ये पता भी नहीं हो सकता है। अगर आप एक कंप्लीट बिगिनर है या एग्जिस्टिंग सेलर है तो ये हैक्स आपको बहुत ही यूज़फुल हो सकता है। तो मैं अपना जो Amazon FBA business है तो उसमें ये सभी हैक्स मैं इस्तेमाल करता रहता हूँ। तो सबसे पहला हैक है URL जनरेटिंग। तो जब भी आप अपना प्रोडक्ट आप लॉन्च करते हैं तो आपके प्रोडक्ट आप शेयर करते हैं, अलग ग्रुप्स के लिए हुआ हो या अगर आप, आपका कोई एग्जिस्टिंग ईमेल लिस्ट है वहाँ पर शेयर करते हैं, आपके दोस्तों को, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को शेयर करते हैं। तो जो भी हो, जब भी शेयर करने के वक्त आपको एक स्पेसिफिक URL जनरेट करना होगा, तो उसमें से आपको एक कीवर्ड को टारगेट करना होगा। तो उसका प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ, तो वो बहुत ही यूज़फुल है। तो उस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए आपका प्रोडक्ट जल्दी rank होगा, स्पेशली जब आप तो बिगिनिंग में आपका प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो आपको उस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए rank करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं आपको कोई एक प्रोडक्ट का एग्जांपल देख के दिखाता हूँ। तो समझ लीजिए योगा ब्लॉक, तो ये कोई प्रोडक्ट रिकमेंडेशन नहीं है, तो मैंने बस एग्जांपल के लिए प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर हम कोई एक प्रोडक्ट को पिक करते हैं। तो मैंने यहाँ स्ट्रॉस योगा ब्लॉक को पिक किया है। तो समझ लीजिए ये आपका प्रोडक्ट है और ये प्रोडक्ट आपको शेयर करना है। तो आपको क्या करना है, आपके स्टोर फ्रंट को जाना है। तो आपका स्टोर फ्रंट आपको यहाँ मिल जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं। तो ये जो प्रोडक्ट है मतलब sold by Retail EZ private limited, तो ये इनका स्टोर नेम है। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ visit the Retail EZ private limited store front, तो आपके स्टोर फ्रंट को आपको जाना है और यहाँ पर आपको योगा ब्लॉक आपको टाइप करके सर्च करना है। तो अभी आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट ऑटोमेटिकली मतलब फर्स्ट पहले ही दिख रहा है। तो और यहाँ मतलब योगा ब्लॉक का टाइप हो करके आया है। तो ये URL आपको कॉपी करना है। तो शेयर करने के वक्त ये URL आपको यूज़ करना है। मैं फिर से इनकॉग्निटो टैब में ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ, देख सकते हैं। तो ये URL डायरेक्टली यहाँ, तो यहाँ डायरेक्टली इस पेज पे रिडायरेक्ट होगा और आपका प्रोडक्ट यहाँ दिखेगा। तो मैं ये प्रोडक्ट एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ। तो आपका प्रोडक्ट के लिए आपको सबसे पहले आपका प्रोडक्ट का लिस्टिंग ओपन करना है, कुछ इस तरह आपको दिखेगा। और यहाँ आपको आपका स्टोर फ्रंट पे आपको जाना है, सोल्ड बाय, तो उस पर ऊपर क्लिक करके आपका स्टोर फ्रंट आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आपके स्टोर फ्रंट पे जाने के बाद यहाँ पर आपको आपके प्रोडक्ट का जो मेन कीवर्ड है जिस पे आप rank करने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो कीवर्ड आपको टाइप करना है। तो उस उसके बाद उसका URL कॉपी करके आपको शेयर करना है। तो ये सबसे पहला हैक है। और दोस्तों सेकेंड वन जाने से पहले अगर आपको Amazon FBA के रिलेटेड या उसका लीगल एंड टैक्सेशन के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो आप अभी मेरे साथ मतलब directly one on one Zoom session book कर सकते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका मिल जाएगा, तो कंसल्टेशन कॉल आप बुक कर सकते हैं डायरेक्टली मुझसे। तो उस जूम सेशन में आपको Amazon FBA का कंप्लीट ओवरव्यू, मेरा जर्नी के बारे में, और आपको क्यू एंड ए सेशन भी मिलेगा और ये कंप्लीट वन टू वन रहेगा जो कंसल्टेशन कॉल है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप बुक कर सकते हैं और इस चैनल के लिए नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों सेकेंड हैक है इंडेक्सिंग। तो इंडेक्सिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडेक्सिंग अगर मैं सिंपल तरीके से कहूँ तो uh, उसका मीनिंग ये है कि you are able to find your product for a specific keyword. तो जो भी आप कीवर्ड, आपके जो रेलेवेंट कीवर्ड्स रहता है उस प्रोडक्ट के लिए, उस उस कीवर्ड के लिए आपके प्रोडक्ट मिल पाना अमेजॉन की सर्च बार पर, तो वो किस तरह से चेक करते हैं उसके लिए भी एक मेथड है। तो मैं फिर से मैं योगा ब्लॉक का ही एग्जांपल लेता हूँ। तो यहाँ है, तो इस पर क्लिक करते हैं। तो समझ लीजिए ये आपके प्रोडक्ट है। तो इस प्रोडक्ट का ASN आपको लेना है। तो आपके प्रोडक्ट का ASN आपको सेलर सेंट्रल में भी मिलेगा, वरना यहाँ एडिशनल इन्फॉर्मेशन में भी मिल जाएगा। तो इसको आपको कॉपी करना है ASN usually B0 से स्टार्ट होता है और आपको यहाँ अमेज़ॉन की सर्च बार पर आपके ASN आप पेस्ट करना है। तो पेस्ट करने के बाद जो भी आपका मेन कीवर्ड है जिस पर आप rank करने की कोशिश कर रहे हैं और जो रेलेवेंट कीवर्ड्स है वो सभी आपको वन बाय वन टाइप करके आपको चेक करना है। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। तो समझ लीजिए योगा ब्लॉक, तो वो इसका रेलेवेंट और मेन कीवर्ड है। तो इस तरह टाइप करके ASN के साइड में सर्च पे क्लिक करना है और स्टार्टिंग में जो भी आपको स्पॉन्सर्ड मिलेगा वो आपको इग्नोर करना है और यहाँ से ऑर्गेनिक रिजल्ट्स मिलता है। तो ऑर्गेनिक रिजल्ट्स में पहले ही में ही आपको आपके प्रोडक्ट दिखना चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं, तो मैंने ये प्रोडक्ट का ही ASN कॉपी करके अमेजोन की सर्च बार पर पेस्ट करके उसका मेन कीवर्ड इस्तेमाल किया था और यही प्रोडक्ट दिख रहा है। इसका मतलब ये प्रोडक्ट सही तरीके से इंडेक्स हुआ है। तो उसी तरह आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपका मेन कीवर्ड्स है, रेलेवेंट कीवर्ड्स है, तो उसको आपको यहाँ वन बाय वन टाइप करके आपको चेक करते रहना है कि आपके प्रोडक्ट सही तरीके से इंडेक्स हुआ है कि नहीं। तो ये स्पेशली जब आप प्रोडक्ट नया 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 लॉन्च करते हैं तो ये चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई सारा बिगिनर्स को ये पता ही नहीं रहता है, उनका प्रोडक्ट सही तरीके से इंडेक्स नहीं हुआ होता है, कोई और कीवर्ड के लिए इंडेक्स हुआ होता है, तो उनको पता नहीं रहता क्यों उनका प्रोडक्ट क्यों उनका प्रोडक्ट में सेल नहीं आ रहा है, ट्रैक्शन नहीं आ रहा है, क्यों उनका प्रोडक्ट का सेल्स इंक्रीज नहीं हो रहा है, वो पता ही नहीं रहता है। तो इसलिए ये चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर सही तरीके से इंडेक्स नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आपका लिस्टिंग में कुछ गलती हुआ है, गलत, तो आपको वो सही करना चाहिए। आपके प्रोडक्ट टाइटल में हुआ हो या डिस्क्रिप्शन में, बुलेट पॉइंट्स में, और मेन जो बैक एंड कीवर्ड्स रहता है वहाँ पर आपका कीवर्ड्स आप सही तरीके से नहीं डाले हैं, तो आपको फिर से आपका लिस्टिंग ऑप्टिमाइज़ करना होगा एडिट करके।
और फिर से आपको चेक करना होगा कि आपका इंडेक्स, आपका प्रोडक्ट इंडेक्स हो रहा है कि नहीं। तो मैं आपको और एक एग्जांपल दिखाता हूँ। सपोज समझ लीजिए मैंने यहाँ ई सी एस एन लगाया है और यहाँ कोई और प्रोडक्ट का मेन कीवर्ड मैं इस्तेमाल करता हूँ। समझ लीजिए मैंने यहाँ वाटर बॉटल मेंशन करता हूँ, तो यहाँ आप देख सकते हैं स्पॉन्सर्ड एड्स के बाद तो वो प्रोडक्ट नहीं दिख रहा है, आ, मतलब कोई और, मतलब ऑफ कोर्स वाटर बॉटल ही दिख रहा है। तो इसका मतलब जो वो प्रोडक्ट था योगा ब्लॉक स्ट्रॉस वालों का था, तो उनका प्रोडक्ट वाटर बॉटल कीवर्ड के लिए इंडेक्स नहीं हुआ है, तो उनका उनको करना भी नहीं चाहिए। मतलब उस तो वो जो वाटर बॉटल है उनका मेन कीवर्ड नहीं है, उनका रेलेवेंट कीवर्ड भी नहीं है, तो इसलिए वो इंडेक्स नहीं हुआ है उस कीवर्ड के लिए। तो इस तरह आप, आपका इंडेक्स आप चेक कर सकते हैं। और दोस्तों थर्ड हैक है रैंकिंग। तो रैंकिंग मतलब where your product is appearing on Amazon search page. तो उसको भी मैं दिखाता हूँ, योगा ब्लॉग का ही एग्जांपल दिखाता हूँ। तो वो भी आपको चेक करना चाहिए जब नया नया आपके प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं तो आपको चेक करना चाहिए कि कहाँ पर आपका प्रोडक्ट रैंक हो रहा है। तो वो बहुत ही सिंपल है दोस्तों। सबसे पहले आपको इनकॉग्निटो टैब ओपन करना है, तो इस तरह, और आपको अमेज़ॉन का पेज ओपन करना है और यहाँ आपको आपके मेन कीवर्ड टाइप करना है। योगा ब्लॉक का एग्जांपल लिया था मैंने, और सर्च करना है और मैन्युअली देखते जाना है। तो इनकॉग्निटो टैब में कोई भी सर्च मतलब कोई भी पहले से ही लोड नहीं हुआ होता है, तो इसीलिए इनकॉग्निटो टैब में ओपन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो योगा ब्लॉक टाइप करते हुए ही मतलब यहाँ मैन्युअली आपको चेक करना है। ऑफकोर्स यहाँ इनका प्रोडक्ट पहले ही दिख रहा है क्योंकि मैंने पहले ही इनका प्रोडक्ट ही सेलेक्ट किया था। तो आपका प्रोडक्ट जब आप नया लॉन्च करते हैं तो आपको मैन्युअली चेक करना है कि कहाँ पर, कौन से पेज पर कहाँ पर आपके प्रोडक्ट रैंक हो रहा है, कहाँ पर दिख रहा है। तो उससे आपको पता चलेगा कि आपको कितना मतलब कितना अभी भी फर्स्ट पेज पे लाने के लिए कितना सेल्स वेलोसिटी मैच करना है, तो आप कितना पीछे हैं वो आपको पता चलता है। तो यहाँ फर्स्ट पेज, उसके बाद सेकंड पेज, तो इस तरह मतलब सिंपल प्रोसेस है, मैन्युअली आपको चेक करते जाना है। तो ये जो तीन हैक्स था तो बहुत ही क्रूशियल और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑफकोर्स दे, देखने में बहुत ही सिंपल लगता है, तो ये यूटिलाइज करना आपके बिजनेस में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैं यूजुअली ये इंडेक्सिंग, रैंकिंग और जो यू आर एल में जनरेट करता हूँ शेयर करने के लिए, ये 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 हैक्स मैं इस्तेमाल करता ही हूँ मेरे बिजनेस में, और मैं कम से कम चार साल से कर रहा हूँ। अगर मेरा यूट्यूब आप फॉलो करते हैं तो आपको पता ही होगा। तो मैं एक full time Amazon FBA seller हूँ, और Amazon FBA जैसा ऑनलाइन बिजनेस में क्या होता है, बैरियर ऑफ एंट्री बहुत ही लो होता है। कई सारा लोग यूट्यूब वीडियोस मतलब गूगल में कुछ रिसर्च करके ही सेलर अकाउंट ओपन करते हैं, तो इसका मतलब स्टार्ट करने जैसा नहीं है, इसीलिए मतलब ज़्यादा लोग फेल होते हैं, क्योंकि इसमें एग्जैक्ट रिजल्ट्स आपको तभी तभी मिलता है जब आप सही तरीके से प्रोडक्ट सेलेक्ट करके उस प्रोडक्ट के लिए सही मैन्युफैक्चरर ढूंढ के लिस्टिंग सब कुछ सही तरीके सही तरीके से आपके प्रोडक्ट फर्स्ट पेज पे लाना पड़ता है, तभी आपको एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स मिलता है। तो वो चीज़ करने वाले लोग बहुत ही कम है। तो इसीलिए आपको अप टू डेट रहना चाहिए जो आपका स्ट्रैटेजीज आप इस्तेमाल कर रहे हैं जब आप Amazon FBA में बिजनेस करने की सोच रहे हैं। और उसी तरह आपको फाइनेंशियली मतलब इनकम भी उसी तरह मिलेगा, आपका बिजनेस आप बहुत ही ज़्यादा स्केल कर सकते हैं, जल्दी आप सिक्स सेवन फिगर्स तक आपका बिजनेस आप स्केल कर सकते हैं आ, कुछ ही प्रोडक्ट्स लॉन्च करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको हेल्पफुल हुआ होगा। और अगर आप एक कंप्लीट बिगिनर है, मेरा फ्री वर्कशॉप आप ज्वाइन हो सकते हैं। और उसी तरह दोस्तों मेरे से कंसल्टेशन कॉल भी आप बुक कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मेरा सारा रिसोर्सेस आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है। और इसी तरह जुड़े रहे दोस्तों, मैं आपके साथ और भी ई कॉमर्स का नॉलेज और एक्सपीरियंस शेयर करता रहूँगा। तो बस धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे।